हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फिटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और जितने भी सारी ये प्रश्न जो रहने वाले हैं ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहने वाले हैं, जो कि ये sk_jha जो सर है इन्हीं के बुक से सारे प्रश्न लिया गया है। ओके फ्रेंड्स, तो ये सेट 14 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 13 सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, खराद के शीशे के पेंच यानी कि लेड स्क्रू में प्रयुक्त धागे का प्रकार है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि एक में। और ये जो प्रश्न जो है 2019 में फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो लीड स्क्रू पर एक में थ्रेड या वर्गाकार दोनों चूड़ी कटी होती है। अगला है, लीड स्क्रू के द्वारा कैरेज को बेड के समानांतर चलाया जाता है। अगला है, एक में थ्रेड का जो कोण होता है यानी कि जो एंगल होता है वो 29 डिग्री होता है और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगला है, स्क्वायर थ्रेड, इसका प्रयोग भारी लोड वाले स्थानों जैसे कि जैक में किया जाता है। अगला है, इसका कोण कितना होता है? तो 90 डिग्री होता है। किसका? तो स्क्वायर थ्रेड का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित में से किसे कंपाउंड रेस्ट के ऊपरी भाग में फिट किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि टॉप स्लाइड। और ये जो प्रश्न है 2019 में फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो टॉप स्लाइड को कंपाउंड रेस्ट के ऊपरी भाग में फिट किया जाता है।
अगला है कंपाउंड रेस्ट में एक सर्कुलर बेस होता है जिस पर डिग्रियों में ग्रेजुएशन बनी होती है। अगला है क्रॉस स्लाइड और कंपाउंड रेस्ट को फीड स्क्रू द्वारा मूव किया जाता है। अगला है कंपाउंड रेस्ट में पावर फीड नहीं होती परंतु इसे हाथ द्वारा चलाया जाता है। अगला है क्रॉस स्लाइड कटिंग टूल के लिए मूवमेंट प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, परंपरागत रूप से एक खराद मशीन में किस प्रकार की सतह को टर्निंग ऑपरेशन द्वारा निर्मित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि बेलनाकार। और ये जो प्रश्न है 2019 में फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो खराद मशीन पर बेलनाकार सतहों को टर्निंग ऑपरेशन द्वारा निर्मित किया जाता है। अगला है रफ टर्निंग टूल के द्वारा फिनिशिंग टूल पर स्मूथ सरफेस बनाते हैं। अगला है लेथ मशीन अन्य सभी मशीनों से बहुमुखी होता है। अगला है खराद मशीन का प्रयोग सर्कुलर सरफेसों की मशीनिंग करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, खराद यानी कि लेथ के डेड सेंटर का समाविष्ट कोण यानी कि आंतरिक कोण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि 60 डिग्री। और ये जो प्रश्न है 2019 में फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो लेथ में डेड सेंटर का समाविष्ट कोण 60 डिग्री होता है। अगला है लेथ मशीन में किसी ऑपरेशन के दौरान किसी जॉब को सहारा देने के लिए डेड सेंटर का प्रयोग किया जाता है। अगला है डेड सेंटर स्थिर रहता है और जॉब को सहारा देता है। अगला है जबकि लाइव सेंटर जो होता है वो घूमता रहता है। अगला है डेड सेंटर में तीन पार्ट होते हैं, कौन कौन सा होता है? एक टिप होता है, एक सैंक होता है और एक क्या होता है तो टैंग होता है। अगला है डेड सेंटर के साइड पर मोर्स टेपर होता है। अगला है डेड सेंटर जो होता है वो कास्ट स्टील से बनाया जाता है। और ये जो जो टूल्स होता है वो किस मटेरियल का बना हुआ होता है उस पर तो एक प्रश्न हर एक एग्जाम में रहता ही रहता है, इसलिए उन सभी को आप अच्छे से पढ़ लें।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, खराद मशीन में ड्रिल और रीमर जैसे कर्तन उपकरणों को पकड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि टेल स्टॉक का। और ये जो प्रश्न है 2019 में फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो लेथ मशीन में ड्रिल और रीमर को टेल स्टॉक के साथ सेट किया जाता है। अगला है लेथ मशीन में जॉब रोटेट करता है और कटिंग टूल स्थिर रहता है। अगला है जबकि ड्रिलिंग मशीन में जॉब जो है वो स्थिर रहता है और कटिंग जो टूल होता है वो घूमता है। अगला है लेथ के टेल स्टॉक में ही डेड सेंटर को सेट किया जाता है। अगला है टेल स्टॉक लेथ मशीन में राइट हैंड पर सेट रहता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किसे उपकरण विराम यानी कि ब्रेक के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि संयुक्त विराम। और ये जो प्रश्न है 2019 में सेकंड शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो संयुक्त विराम यानी कि ज्वाइंट ब्रेक जो होता है उसे उपकरण विराम, उपकरण विराम के रूप में जाना जाता है। अगला है अधिकांश ब्रेक यानी कि विराम पहिए के दोनों किनारों पर घर्षण का उपयोग करते हैं। अगला है पहिया पर सामूहिक प्रेस चलती वस्तु की गतिज ऊर्जा को गर्मी में परिवर्तित करता है। अगला है ब्रेक यानी कि विराम दो प्रकार के मुख्य रूप से होते हैं। कौन कौन सा होता है? एक होता है डिस्क ब्रेक होता है और एक होता है ड्रम ब्रेक होता है। तो आई होप ये समझ में आपको आ गया होगा। अब अगला डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में मशीनीकरण घटक मैनुअल रूप से दृढ़ किनारे या उभार के रूप में साफ और सुचारू होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि डेबरिंग। और ये जो प्रश्न है 2019 में सेकंड शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो डेबरिंग प्रक्रिया में मशीनीकृत घटक मैनुअल रूप से दृढ़ किनारे या उभार के रूप में साफ और सुचारू होता है।
अगला है डेवरिंग कट वेस्ट यानी कि बर मशीनिंग प्रक्रिया के बाद वस्तु से जुड़े शेष पदार्थ का एक उभरा किनारा या छोटा भाग होता है। अगला है यह विशेष रूप से पदार्थ का एक अवांछनीय भाग होता है और इसे डेबरिंग नामक एक प्रक्रिया में मैनुअल रूप से या डेबरिंग उपकरण के साथ हटाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, टेपर टर्निंग के लिए एक खराद मशीन का कौन सा भाग शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि क्रॉस स्लाइड। और ये जो प्रश्न है 2019 में सेकंड शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो टेपर टर्निंग के लिए एक खराद यानी कि लेथ मशीन का पार्ट्स क्रॉस स्लाइड शामिल रहता है। अगला है टेपर टर्निंग एक मशीनिंग ऑपरेशन यानी कि प्रक्रिया है। अगला है जिसका अर्थ है कि किसी बेलनाकार वर्कपीस का व्यास धीरे धीरे एक हिस्से से दूसरे हिस्से में घट जाता है। अगला है टेपर बाहरी या आंतरिक हो सकता है। यदि वर्कपीस को बाहर की ओर टैप किया गया है तो इसमें एक बाहरी टेपर है। अगला है यदि इसे अंदर की ओर टैप किया गया है तो इसमें एक आंतरिक टेपर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी आघात में एक छोर से दूसरे छोर एक नत्थीकरण की प्रक्रिया क्या होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि क्रॉस नत्थीकरण होती है। और ये जो प्रश्न है 2019 में सेकंड शिफ्ट में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो किसी आघात में एक छोर से दूसरे छोर तक क्रॉस नत्थीकरण होती है। अगला है क्रॉस नत्थीकरण के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो इस विधि का प्रयोग अल्पकालीन संभव समय में धातु की अधिकतम मात्रा में दक्ष निष्कासन के लिए किया जाता है। अगला है इसे सरल नत्थीकरण भी कहा जाता है। अगला है इस तकनीक में पदार्थ के किनारे पर रेती को दबाना शामिल होता है। अगला है इसका प्रयोग परिष्करण, आकृतिकार या नुकीला करने के लिए किया जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, बेजोड़ विकल्प का चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि नरलन। और ये जो प्रश्न है 2019 में सेकंड शिफ्ट में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो बेजोड़ विकल्प में नरलन प्रक्रिया है। अगला है नरलन प्रक्रिया करने के लिए जॉब को लेथ मशीन के चक और टेल स्टॉक के बीच में थ्रू कर लिया जाता है। अगला है इसमें मशीन की गति कम कर ली जाती है। अगला है नर्लिंग टूल को टूल पोस्ट में क्लैंप करके मशीन को चलाया जाता है और फिर नर्लिंग टूल को जॉब के ऊपर क्रॉस स्लाइड को चलाकर प्रेस किया जाता है और फिर एप्रन को ज़रूरत के अनुसार चलाया जाता है। अगला है नर्लन जिसमें किसी पदार्थ पर सीधी कोणीय या आपस में काटती हुई रेखाएं बनाई जाती है, यह प्रक्रिया लेथ पर की जाती है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ से पाँच से छः नंबर तो पक्के आपके आएंगे ही आएंगे। इसीलिए इस वाले वीडियो को एग्जाम से पहले देखना बिल्कुल भी ना भूलें, ये सभी ट्रेडों के लिए है। Okay friends, friends thanks for watching.